आखिर क्रिप्टो करेंसी क्या है? What is cryptocurrency in Hindi? आज जिसे देखो वो क्रिप्टो करेंसी के पीछे भाग रहा है बहुती कम समय में क्रिप्टो करेंसी ने financial market में अपना सत्ता मजबूत जाहिर कर दिया है चून की क्रिप्टो करेंसी को digital money भी कहा जा सकता है क्योंकि ये केवल online ही उपलब्ध है और इसे हम physically lane देन नहीं कर सकते दुसरे currencies जैसे कि भारत में rupees, USA में dollar, योरप में euro इत्यादी को सरकारें पुरे देश में लागो करते हैं इसलिए इनके उपर कोई भी agency या सरकार या कोई board का अधिकार नहीं होता जिसके चलते इसके मूल्य को regulate नहीं किया जा सकता तो मैंने सोचा कि क्यों ना आज आप लोगों को cryptocurrency क्या है के विशय में पूरी जानकारी दे दी जाए चूनकि यह विशय के बारे में जोरों सोरों से चर्चा हो रही है तो यह आपका अधिकार बनता है कि आप भी इस विशय में जाने और दूसरों को शिक्षित करें तो फिर बिना देरी किये चलिए जानते हैं कि आखिर ये cryptocurrency क्या होता है और इसके कितने प्रकारूप लब्ध है cryptocurrency क्या है cryptocurrency in Hindi cryptocurrency को digital currency भी कहा जाता है यह एक तरह का digital asset होता है जिसका इस्तमाल चीज़ों की खरीदारी या services के लिए किया जाता है इन currencies में cryptocurrency का इस्तमाल होता है यह एक peer-to-peer electronic system होता है जिसका इस्तमाल हम internet के माध्यम से regular currencies के जगह में goods और services को purchase करने के लिए कर सकते है इस व्यवस्था में सरकार ये banks को बिना बताए भी काम हो सकता है इसलिए कुछ लोगों का मानना है कि cryptocurrency का इस्तमाल गलत तरीके से भी किया जा सकता है अगर हम सबसे पहले cryptocurrency की करें तो वो होगा bitcoin जिससे सबसे पहले दुनिया में इन ही कारियों के लिए लाया था अगर आज हम देखें तो लगभग 1000 से भी ज़्यादा cryptocurrency पूरी दुनिया में मेहजुद हैं लेकिन उन में से कुछ ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है जिसके विशे में हम आगे चल कर जानेंगे अगर हम सभी cryptocurrency की बात करें तो उन में से जो सबसे पहले प्रसिद हुआ वो है bitcoin इसे सबसे पहले भी बनाया गया था और इसे सबसे ज़्यादा भी इस्तमाल में लाया जाता है bitcoin को लेकर काफी kontroveries आई लेकिन आज में bitcoin cryptocurrencies में सबसे उपर स्थित है cryptocurrencies के प्रकार देखा जाए तो cryptocurrencies बहुत सारे हैं लेकिन उन में से कुछ ही ऐसे हैं जो की अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं और जिन्हें आप bitcoin के अलावा भी इस्तमाल कर सकते हैं एक, bitcoin अगर हम cryptocurrency की बात करें और bitcoin की बात ना हो तब तो ये बिल्कुल भी मुम्किन नहीं है इसके founder का नाम है Vitalik Buterin, इसके cryptocurrency token को Ether भी कहा जाता है तीन, Litecoin, Litecoin भी decentralized peer-to-peer cryptocurrency है जिसे की एक open source software जो की release हुआ है under the MIT X11 license के अंतरगत October 2011 में Charles Lee के द्वारा जो की पहले एक Google Employee रह चुके हैं चार, Doggy Coin, Doge, Doggy Coin की बनने की कहानी काफी रोचक है, इसे Bitcoin को मजाग करने के लिए कुत्ते से उसकी तुलना की गई जो आगे चलकर एक cryptocurrency का रूप ले लिया इसके founder का नाम है Billy Marcus, Litecoin की तरह ही इसमें भी script algorithm का इस्तमाल होता है पांच, Binance Coin, यह cryptocurrency Binance Crypto Exchange की मूल cryptocurrency है, जो volume के हिसाब से दुनिया का सबसे बड़ा exchange है Binance को केवल 2017 में launch किया गया था, लेकिन अपने platform पर व्यापार को सुविधाजनक बना कर बहुत तेजी से विस्तार किया क्रिप्टो ने 2017 में अपनी कीमत से एक लंबा सफर तै किया है जो की सिर्फ 10 से इंट था जो 3 जनवरी 2022 को 5200 प्रतिशत पर बढ़कर 5200 प्रतिशत हो गया क्रिप्टो करिंसी के फाइदे अब चलिए कुछ क्रिप्टो करिंसी के फाइदों के बारे में जानते हैं क्रिप्टो करिंसी में फ्रॉड होने के चांसर्स बहुत ही कम है क्रिप्टो करिंसी की अगर बात की जाए तो ये नॉर्मल डिजिटल पेमेंट से ज्यादा सेक्यो होते हैं इसमें transaction fees भी बहुत है कम है अगर हम दुसरे payment options की बात करें तब इसमें account बहुत ही से क्यों होते हैं क्योंकि इसमें अलग-अलग प्रकार के cryptography algorithm का इस्तमाल किया जाता है Cryptocurrency के नुकसान अब चलिए कुछ cryptocurrency के नुकसान के बारे में जानते हैं Cryptocurrency में एक बार transaction पूर्ण हो जाने पर उसे reverse कर पाना असंभब होता है क्योंकि इसमें वैसे कोई options ही नहीं होती है अगर आपका wallet के it खो जाती है तब वो हमेशा के लिए खो जाती है क्योंकि इसे दुबारा प्राप्त करना संभब नहीं है ऐसे में आपके जो भी पैसे आपके wallet में स्थित होते हैं वो सदा के लिए खो जाते हैं आज आपने क्या सीखा मुझे पूर्ण आशा है कि मैंने आप लोगों को Cryptocurrency क्या है Cryptocurrency in Hindi के बारे में पूरी जानकारी दी और मैं आशा करता हूँ आप लोगों को Cryptocurrency के बारे में समझा गया होगा